तुदेए ये चैप्टर जो है बहुत ही इंट्रेस्टिंग है यह हमारी प्रित्वी के बारे में है कि हमारी प्रित्वी और उसके जो नाइबर्स है पडोसी है उनके बारे में हम जानेंगे चलिए देख लेते हैं यानि हमारी प्रित्वी है बच्चों वो तीन चीजों से मिलकर बनी हुई है लैंड, वाटर और अड़ एर इसके बारे में बच्चों आपने प्रिविएस क्लासे में यूव आप लर्यदी लर्न अबाट इट इन अड़ एक तीहाई हिस्सा यानि कि वन फोर्थ अगर हम चार हिसे बाटते है तो इसमें से तीन हिसा क्या है वाटर है और एक हिसा लैंड है जो जो प्रिथवी है वाटर बोडी से धकी वही है वाटर बोडी से ओपन फिल्ड है कहीं पे माउंटेंड है इसको हम क्या कहते है एटमोस्फियर और यहां तक प्रिथवी से जहां तक हम जाते हैं जहां तक एयर होती है वहां तक एटमोस्फियर होता है और उसके बाद का जो जगह होता है that is called space यानि कि अंतरिक्ष कहलाता है the earth has no light of its own पृत्वी की अपनी रोश्णी नहीं होती है earth and other planets सबसे पहले में बच्चों आपको बता दू कि हमारे solar system में सौर्य मंडल में अंतरिक्ष में जो सौर्य मंडल है सौर्य मंडल में 8 ग्रह हैं कितने planets हैं 8 there are 8 planets in our solar system और our solar system जो हमारा solar system है वो आता है milky way galaxy में अंतरिक्ष में बहुत सारी galaxy हैं सौर्य मंडल में बहुत सारी galaxy हैं यूं कह ले यानि ब्रह्मान में बहुत सारी galaxy हैं जिसमें से एक galaxy जिस galaxy में हम आते हैं that is called milky way galaxy let us see there are 8 planets which revolve around the sun यानि हमारे solar system में 8 planets हैं जो की सूरज का चक्कर लगाते हैं earth is one of these 8 planets and the 8 planets are mercury, venus, earth, mars, jupiter, saturn, uranus and neptune तो बचों ये 8 planets हैं जो हमारे solar system में पाए जाते हैं then next the sun and these 8 planets together form a system that is called solar system यानि सूरज आठ ग्रह मिलकर एक system मनाते हैं that is called solar system planets do not have light of their own planets के अपने light नहीं होते हैं when sunlight falls upon them it gets reflected यानि जब सूरज की रोशनी उस पर पढ़ती हैं तो वो reflect करते हैं this makes them glow इससे वो ग्रह चमकते हैं earth seems to be very big but compared to the sun other stars earth is very small यानि हमको प्रिथवी जो है काफी बड़ी लगती हैं लेकिन अगर sun के साथ हम compare करते हैं तो उसके सामने बहुत ही छोटी है the earth is about 150 million kilometers away from the sun प्रिथवी की दूरी सूर से कितनी है 150 million kilometer away earlier the solar system was considered had to have a nine planets the ninth planet was Pluto and now Pluto is not regarded as a planet okay children the next we talk about next topic that is shape of earth what is the shape of shape of earth the earth is round and the earth is shaped like an orange प्रिथवी जो है वो गोल है लेकिन वो उपई की सता और नीचे की सता में थोड़ी सी दभी हुई है it is slightly flat at the poles plugging in the middle the earth looks flat to us long ago people thought that the earth was flat यारी ancient time में लोगों को लगता था कि प्रिथवी चप्टी है but now there is enough proof to show that that earth is round okay students next hundreds of years ago European sailor had showed that the earth is round and they started their journey from certain point of the earth and moved on in the same direction in the end they reached the same point from where they started यानि कि कई वर्षों पूर्व यानि पुराने जमाने में यूरोपियन नाम यूरोपियन का एक सेलर था जिसका नाम था मैंगलन जो उसने ये तय किया कि मैं पूरी जर्णी यानि पृत्वी का पूरा जर्णी करूंगा तो उसने जहां से शुरुआत की थी लास्ट पे वो घूमते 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 उसी पॉइंट पे वही पे उसका एंड हुआ तो दस इस कैन हैपन अल्ली इव पाथ ही सर्कुलर और यह तभी हो सकता है बच्चों जब हम एक पॉइंट से स्टाट करते हैं और दूसरे पॉइंट पे फिर आकर मिल जाते हैं इसका मतलब है कि पाथ जो है वो सर्कुलर है अर्थ is the only planet in a solar system on which life has been found और एक और खासियत है हमारे ग्रह की कि पृत्वी ही एक मात्र ऐसा ग्रह है जहां पे जीवन संभव होता है और यह जोस था कि अच्छ एक आप ब वाद पेश कि अचछ शर बन्हां जापिंग धिवन स्ट इस दूड़ घर्फ दिस चार वाद कि पॉप बन्हां जीवन भाद फ लचाट आप अच्छिप्ज़ अच्छ रद कि यहां of the moon this shows is is round shape यानि कि जब एकलिप्स बनते है यानि जब ग्रहन लगता है तब भी हमें round shape this shadow दिखा जेता है इसके कारण भी ये सिद्ध करता है that is the earth is round यानि ऐसे बहुत सारे प्रूफ है जिसके कारण ये प्रूफ हो चुका है कि पृत्वी जो है that is in round in shape okay astronauts have landed on moon they have taken a photograph of the earth from the moon also and these photograph shows that the earth is round okay children the next movement of the earth the earth has two type of movement यानि प्रृत्वी की जो movements उसके बारे में हम जानते है तो प्रृत्वी की दो movements होती है आपने प्रृत्वी का छोटा सा structure देखा हो that is globe यानि short model यानि small model of the earth is called globe नमारी प्रृत्वी ऐसे एक imaginary line यानि अपनी ही धूरी पर घूमती है उसके साथ साथ वो प्रृत्वी प्रृत्वी जो है सूरज का चक्कर भी लगाती है प्रृत्वी घूमती भी है और सूरज का चक्कर भी लगाती है तो यही दो movements है the earth spins like a top यानि वो बिलकुल लट्टू की तरह घूमती है the spinning of the earth on the earth on its own axis is called rotation of the earth प्रृत्वी का घूमना rotation कहलाता है and the earth complete one rotation in 24 hours उसको अपना एक rotation complete करने में 24 घंटे लगते है यानि एक पूरा दिन लग जाता है दिन रात it spins from west to east और यह हमेशा west से east की तरफ घूमती है the earth gets light from the sun and the sun shines all so children in the next video I will teach you about the another movement that is revolution of the earth so children I am going to end this video thank you for watching